नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार स्कूल न्यूज़ में। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की आबकारी सिपाही भर्ती 2016 के फाइनल कटऑफ के संबंध में कि इस भर्ती का फाइनल कटऑफ क्या रह सकता है। ठीक है दोस्तों, बहुत दिनों से बच्चे बार-बार कमेंट कर रहे थे कि सर इस पर एक वीडियो बनाइए, प्लीज़ इस पर एक वीडियो बनाइए कि इसका अंतिम कटऑफ क्या रह सकता है। तो मैंने काफ़ी इस पर वर्क किया, हर पहलू को जाना और इसके सभी बातों पर गौर करते हुए मैंने 3-4 दिन इस पर वर्क किया और सभी बातों पर गौर करते हुए और इसका एक अंतिम कटऑफ मैंने तैयार किया है। ठीक है, और जो भी आपको मैं कटऑफ बताने वाला हूं वो कैटेगरी वाइज होगा, जनरल, ओबीसी, है ना, एससी, एसटी और महिला, एक्स सर्विसमैन, तो सभी का एक मैंने कंप्लीट कटऑफ ये तैयार किया है। ठीक है, काफ़ी वर्क किया मैंने इस पर और जब से कमेंट आपके आ रहे थे तब से मैं इस पर गौर कर रहा हूँ और सभी बातों को ध्यान में रखते हुए मैंने ये कटऑफ तैयार किया है। और सीधा मुद्दे पे आता हूँ भैया। तो दोस्तों, ये जो भर्ती है 2016 की भर्ती है, ठीक है, 2016 की ये भर्ती है और इसमें जो कुल पदों की संख्या है वो है 405 पद। ठीक है दोस्तों, तो देखिए सबसे पहला इसमें चरण हुआ था जिसमें 4902 बच्चे क्वालिफाई हुए थे। ठीक है, मतलब 4902 छात्रों का फिजिकल हुआ था, जिसमें जो फिजिकल हुआ था 16 फरवरी 2021 से 20 मार्च 2021। ठीक है, 16/2/2021 से 20 मार्च 2021 तक इनका फिजिकल कराया गया था। और फिजिकल कराने के बाद जब परिणाम घोषित किया गया तो इसमें कुल 2266 छात्र पास हुए। ठीक है, किसके लिए? इंटरव्यू के लिए। ठीक है, मतलब 2266 छात्रों का इसमें जो है साक्षात्कार कराया गया। ठीक है, अब इसमें जो अंतिम कटऑफ बनेगा वो बनेगा एक तो फिजिकल और प्लस इंटरव्यू के नंबरों को जोड़कर, मतलब 60 नंबर का फिजिकल और 20 नंबर का इंटरव्यू। तो इसमें आपका कुल कटऑफ बनेगा 80 नंबर में से, मतलब जो आपका अंतिम चयन होगा वो 80 नंबर में से होगा। ठीक है, तो भैया अब इन 2266 बच्चों में से वो 405 छात्र कौन चुने जाएंगे, ठीक है, इस बात का एक निष्कर्ष निकाला है मैंने, वो आपके सामने मैं रखने वाला हूँ। तो देखिए भैया, इसमें जो अंतिम कट ऑफ मेरे हिसाब से रह सकता है, देखिए कट ऑफ को लेकर सभी के विचार अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन जो मैंने कट ऑफ बनाया है आपको बता दूं 100% तो नहीं कहता, लेकिन 90% से ज़्यादा इस बात की उम्मीद है कि कट ऑफ इसी के हिसाब से रहेगा, क्योंकि जिस भी परीक्षा पे कट ऑफ मैं बनाता हूं उसका कट ऑफ लगभग लगभग 90% के आसपास सही रहता है। तो भैया कितने नंबर वाला इसमें सिलेक्शन लेगा 80 नंबर में से? तो अगर मैं जनरल कैटेगरी की बात करूं तो भैया 57 नंबर, ठीक है, 57 नंबर वाला छात्र जो है आबकारी सिपाही के पद पर चयनित हो जाएगा जनरल कैटेगरी में, ठीक है दोस्तों। और अगर मैं ओबीसी की बात करता हूं तो ओबीसी में 55 नंबर वाला छात्र चयनित होगा, ठीक है दोस्तों, मेरे हिसाब से। आगे बात कर लेते हैं महिला। इसमें जो महिला का फाइनल कट ऑफ रह सकता है वो रह सकता है भैया आपका 52 नंबर, ठीक है दोस्तों, 52 नंबर रहेगा महिला के लिए कट ऑफ। आगे बात करते हैं इसमें एससी कैटेगरी का कट ऑफ। अगर मैं एससी की बात करूं तो इसमें कट ऑफ रह सकता है 51, ठीक है दोस्तों। आगे बात करता हूं मैं एसटी के लिए, एसटी का इसमें कट ऑफ रह सकता है 49, ठीक है दोस्तों। और अगर मैं बात करता हूं एक्स सर्विसमैन की, तो एक्स सर्विसमैन का इसमें कट ऑफ काफ़ी कम रहने वाला है और ये कट ऑफ रह सकता है आपका 47, ठीक है दोस्तों। तो आपका जो आबकारी सिपाही का अंतिम कट ऑफ है वो इस हिसाब से रह सकता है, देखिए मेरे अनुसार। अब जो भी मैंने इस पर वर्क किया है सारी बातों को ध्यान में रखते हुए किया है, फिजिकल और इंटरव्यू के नंबर जोड़कर आपका ये इतने नंबरों पर फाइनल सिलेक्शन हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये हो गया आबकारी सिपाही के 405 पदों के लिए अंतिम कट ऑफ, संभावित कट ऑफ, ठीक है। और आपकी इस बारे में क्या राय है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। दोस्तों यही न्यूज़ थी। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर सकते हैं और अपने काम की ऐसी और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।